Avascular necrosis या AVN एक ऐसी बीमारी है जो कि हिप को अफेक्ट करती है। इसका मुख्य कारण होता है अगर किसी ने लंबे समय तक स्टेरॉइड्स लिए हो या alcohol खूब पिया हो या फिर कभी चोट लगी हो या इन्फेक्शन हुआ हो हिप में, इन कारणों से मुख्यतः avascular necrosis या AVN Hip होता है। इसके सिवा कुछ रेयर कारण भी होते हैं जैसे ब्लड कोएगुलोपैथीज हो या कैसन्स डिजीज़ हो, जो कि बहुत रेयरली देखने को मिलते हैं। Avascular necrosis hip normally दोनों हिप्स को अफेक्ट कर सकता है और बट Symptoms एक हिप में जल्दी शुरू होते हैं और धीरे धीरे दूसरे हिप में भी हो जाते हैं। इसमें ये स्टार्ट होता है पेन के साथ, फिर धीरे धीरे मूवमेंट रिस्ट्रिक्शन होते हैं, चलने में दिक्कत होती है, उठने बैठने में दिक्कत होती है, मरीज का खड़े होना, बाथरूम जाना, ये सारी चीज़ें भी मुश्किल हो जाती हैं। पेन धीरे धीरे बढ़ता जाता है। इसका कारण ये है कि हिप जो है वो धीरे धीरे गलना शुरू हो जाता है क्योंकि blood supply जाने लगती है। पहले इसमें सिर्फ हिप का जो बॉल होता है वो इन्वॉल्व होता है, जिसे हम femur head कहते हैं। धीरे धीरे वो हेड जो है वो छोटा होने लगता है, टूटने लगता है, उसकी शेप बिगड़ जाती है। जब ये एक लेट स्टेज में पहुंच जाता है तो धीरे धीरे जो कप या जिसको हम एसिटाबुलम कहते हैं उस चीज़ को भी अफेक्ट करने लगता है, जिससे कि जोड़ पूरा ही ख़राब हो जाता है। अगर आपको AVN Hip है तो आप अपना एमआरआई तुरंत कराएं, जिसमें कि वो आपको ये बताएंगे कि आपका किस स्टेज पे ये AVN Hip है। नॉर्मली इसके चार स्टेजेस रहते हैं, जिसको कि वन टू थ्री फोर में बांटा गया है। अगर स्टेज वन या टू है तो हम एक core decompression नाम की सर्जरी करते हैं, जिसको कि जिसमें कि हम मरीज को करीब आधे घंटे की ये सर्जरी होती है, जनरल एनेस्थीसिया देके ऑपरेशन थिएटर में लेके हिप में एक होल बनाते हैं, जिसमें कि धीरे धीरे नॉर्मल blood supply वापस रीग्रो होती है। इसमें हम कभी कभी बोन मैरो भी डालते हैं साथ में, या फिबुला ग्राफ्ट भी डालते हैं, या पेडिकल ग्राफ्ट भी लगाते हैं। इस सर्जरी का मेन कंसेप्ट ये है कि इससे धीरे धीरे हिप में blood supply वापस आती है और हिप जो है वो ठीक हो जाता है। लेकिन अगर AVN Hip एक ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसमें कि हिप का जो कप है जिसे हम एसिटाबुलम कहते हैं वो भी इन्वॉल्व होने लग गया है, हिप की बॉल टूटने लग गई है, डिफॉर्म हो रही है, तब इस सर्जरी से काम नहीं चलता। तब मरीज को टोटल hip replacement नाम की सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। अब मरीज़ की उम्र कितनी है उस हिसाब से डिपेंड करता है कि हम सीमेंट वाला hip replacement करेंगे या बिना सीमेंट वाला। नॉर्मली यंग पेशेंट्स में अनसीमेंटेड hip replacement हम करते हैं, जो कि लाइफ लंबी रहती है और जो एक जिसमें डिजीज्ड टिश्यू या वो हिप और बॉल जो इन्वॉल्व हो गई होती है उसको हम निकाल देते हैं और उसकी जगह पे हम सिंथेटिक हिप और बॉल लगा देते हैं, जिससे कि मरीज़ का मूवमेंट वापस आ जाता है। अगर ये AVN Hip later stages of life में हुआ है एक पर्टिकुलर उम्र के बाद, तब हम सीधा सीमेंटेड hip replacement भी कर सकते हैं। Hip replacement इस इस बीमारी में बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। मरीज़ का चलना, उठना, बैठना थोड़े टाइम बाद ही नॉर्मल हो जाता है।
अगर आपको AVN Hip है तो आप alcohol या सिगरेट इन सारी चीज़ों को तुरंत छोड़ दें। अगर स्टेरॉयड आप ले रहे हैं किसी भी कारण से तो अपने फिजिशियन से बात करें कि क्या स्टेरॉयड हम बंद कर सकते हैं। इसके बावजूद अगर आपका AVN Hip बढ़ रहा है या सिम्टोमेटिक है, अपने ऑर्थोपेडिक सर्जन से मिलें जो कि उस AVN Hip की स्टेज और आपकी उम्र देखते हुए आपको बताएगा कि आपका core decompression surgery से काम चल सकता है या आपको टोटल hip replacement surgery की ज़रूरत है। Thank you.